नमस्ते छात्रों, good evening. YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंदेल शासक धंग के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए छात्रों, चंदेल शासकों के बारे में हमने काफ़ी कुछ पहले पढ़ लिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और चंदेलों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव हो, इतिहास विषय से संबंधित हो या फिर और भी कोई सुझाव हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी महत्वपूर्ण सूचना पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं चंदेल शासक धंग का इतिहास। चंदेल शासक यशोवर्मन की मृत्यु के बाद उसका पुत्र धंग, जो 950 से 1102 ईस्वी तक शासक था, चंदेल वंश का राजा बना। धंग का जन्म पुष्पा देवी नामक महारानी से हुआ था, ठीक है। तो जो चंदेल शासक यशोवर्मन है, इसके बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं। इसकी मृत्यु के बाद क्या होता है कि इसका पुत्र धंग वह चंदेल वंश का राजा बनता है और धंग का जन्म है वह पुष्पा देवी नामक महारानी थी यशोवर्मन की, उससे होता है। चंदेलों की वास्तविक स्वतंत्रता का जन्मदाता धंग ही था। धंग के शासनकाल की घटनाओं के बारे में हमें खजुराहो के लेख से पता चलता है। खजुराहो में स्थित लक्ष्मण नाथ मंदिर से कई लेख प्राप्त हुए हैं जो धंग की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। इस लक्ष्मण नाथ मंदिर के लेख से पता चलता है कि धंग ने अपनी शक्ति एवं बाहुबल से खेल खेल में कालंजर तक तथा वहां से गोपगिरी तक का क्षेत्र जीत लिया था, ठीक है। धंग ने कालंजर को पूरी तरह से जीत लिया तथा कालंजर को अपने राज्य की राजधानी बनाया। उसके बाद धंग ने ग्वालियर, बनारस, प्रयाग तक के क्षेत्र को जीतकर अपने अधिकार में कर लिया। ग्वालियर की विजय धंग की सबसे महत्वपूर्ण सफलता थी। इस ग्वालियर विजय के बाद चंदेलों ने प्रतिहारों की अधीनता से अपने आप को मुक्त कर लिया था। कालंजर का दुर्ग तत्कालीन भारतीय दुर्गों में सबसे अभेद्य तथा शक्तिशाली था तथा उस पर प्रतिहार, कलचुरी, राष्ट्रकूट सभी ने प्रयास किया था, लेकिन धंग ने कालंजर के दुर्ग को जीत लिया था।
खजुराहो लेख के अंत में लिखा गया है कि यशस्वी विनायक पालदेव के पृथ्वी का पालन करते समय कोई भी शत्रु उस पर अधिकार नहीं कर पाया तथा सभी का उन्मूलन कर दिया। इससे स्पष्ट है कि नौ सौ चौवन पचपन ईस्वी तक चंदेल कन्नौज की संप्रभुता को नाम मात्र के लिए ही स्वीकार कर रहे थे और इस समय तक धंग कन्नौज का वास्तविक एवं वैधानिक सम्राट बन गया था। कई अभिलेखों से पता चलता है कि धंग ने अपने शासन के अंतिम समय में खजुराहो को चंदेलों की राजधानी बनाया था, जो बाद तक चंदेलों की राजधानी खजुराहो ही रही। तो चंदेलों की राजधानी कहाँ थी? खजुराहो। और चंदेलों की राजधानी खजुराहो किसने बनाई? धंग नामक शासक ने। अब देखिए जो चंदेल शासक धंग है, इसका धर्म क्या था? धंग वैदिक अथवा ब्राह्मण धर्म का अनुयायी था। शिव उसके विशिष्ट आराध्य देव थे। इन सब के साथ साथ वह सभी हिंदू देवी देवताओं का भी उपासक था। खजुराहो में उसने जैन मतानुयायियों को भी अपने धर्म के प्रचार तथा मंदिर बनवाने की सुविधा प्रदान की थी। धंग के जीवन काल के अंतिम दिन तो प्रयाग के संगम में धंग ने जल समाधि द्वारा प्राण त्याग किया तथा नन्योरा लेख जो नौ सौ अट्ठानवे ईस्वी का है, इससे पता चलता है कि काशी में उसने भट्टे सोधर नामक ब्राह्मण को एक गांव दान में दिया था। चंदेल शासक धंग की सांस्कृतिक उपलब्धियां देखिएगा। धंग केवल महान विजेता ही नहीं था, अपितु कुशल प्रशासक तथा कला एवं संस्कृति का उन्नायक भी था। उसके शासन में चंदेल साम्राज्य के गौरव में अत्यधिक उन्नति हुई थी। धंग ने ब्राह्मणों को भूमि दान में दी थी। इसके साथ ही उसने ब्राह्मणों को उच्च पद भी प्रदान किए थे। धंग का मुख्य न्यायाधीश भट्टे सोधर तथा प्रधानमंत्री प्रभास जैसे विद्वान ब्राह्मण थे। धंग ने खजुराहो में अनेक मंदिरों का भी निर्माण करवाया था। धंग द्वारा खजुराहो में बनवाए गए मंदिर जिनके बारे में कई परीक्षाओं में पूछा जाता है, देखिएगा। जिननाथ का मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, वैद्यनाथ मंदिर। जिननाथ मंदिर से धंग के शासनकाल का एक लेख मिलता है जिसमें जैन उपासकों को उसके द्वारा दिए गए दान का विवरण सुरक्षित है। वैद्यनाथ मंदिर में उत्कीर्ण लेख से पता चलता है कि इसका निर्माण गहपति कोकल द्वारा करवाया गया था। खजुराहो से प्राप्त एक अन्य लेख से पता चलता है कि उसके समय में भगवान शंभु का एक भव्य मंदिर बनवाया गया तथा उसमें मरकत मणि तथा प्रस्तर से बने हुए दो लिंग स्थापित किए गए थे।
धंग ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की तथा जीवेम सरदह सतम की उक्ति चरितार्थ करते हुए अंततः प्रयाग स्थित गंगा यमुना के संगम के पवित्र जल में निमीलित नेत्रों से रुद्र का ध्यान करते हुए तथा पवित्र मंत्रों का जाप करते हुए शरीर त्याग कर मोक्ष को प्राप्त हुआ। धंग के बाद उसका पुत्र गंड चंदेल वंश का शासक बना। वह भी एक शक्तिशाली शासक था। गंड ने 1002 से 1019 ईस्वी तक शासन किया था। त्रिपुरी के कलचुरी चेदी तथा ग्वालियर के कच्छप घात शासक गंड की अधीनता स्वीकार करते थे। ठीक है, तो देखिएगा ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और चंदेल शासकों के बारे में आपको आगे भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। अतः बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।